ये देखिए मैंने यहाँ पर 27 Fande लिए हैं, 19 Fande पैटर्न के हिसाब से लिए हैं, यानी कि एक पैटर्न 19 फंदों का बनेगा, प्लस 8 Fande एक्स्ट्रा लिए हैं, 6 Fande साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और 2 Fande स्टिच के लिए लिए हैं, तो 27 Fande हो गए। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप 19 19 के मल्टीपल से इसके Fande लेंगे, प्लस 8 Fande एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी पहली रो है और सीधी साइड है, एज टिज स्लिप करेंगे, स्टार्टिंग में एक फंदा उल्टा बनाएंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट इस तरफ को, फ्रंट लूप से पीछे वाले दो Fande आगे लाएंगे और बैक लूप से आगे वाले दो Fande पीछे लेकर जाएंगे और चारों Fande सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। धागा आगे, चार Fande उल्टे, एक, दो, तीन, चार। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे। अब दो बार एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो Fande स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, चार Fande उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए आगे के दो Fande छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार Fande लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, चार Fande उल्टे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो बार एक फंदा सीधा जाई डाली, वन टू, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, चार Fande उल्टे। ये हमारा 19 फंदों का पैटर्न है। ये देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, उन्नीस। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में हमारे पास छः Fande बचेंगे। तो चार Fande लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, twist to right, front loop से पीछे वाले दो Fande आगे लाएंगे और बैक लूप से आगे वाले दो Fande पीछे लेकर जाएंगे और चारों Fande सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। लास्ट में एक फंदा उल्टा एज टिज सीधा बना लेंगे। तो देखिए पहली रो कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो है रॉन्ग साइड। इस रो में हर बार सीधे Fande सीधे, उल्टे Fande उल्टे, जाली वाले Fande उल्टे बनाएंगे। एज टिज स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, चार Fande उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे उल्टे बनाए, दो चार, चार फंदे सीधे, दो चार, सात फंदे उल्टे, दो चार छः सात, चार फंदे उल्टे, दो चार। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा सीधा, एस स्टिच उल्टा। अब देखिए ये हमारी तीसरी रो है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, सेंटर के तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे सीधे बुने, तीन फंदे उल्टे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे उल्टे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा उल्टा, एस स्टिच सीधा। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे उल्टे बनाए, दो चार, तीन फंदे सीधे, दो तीन, नौ फंदे उल्टे, दो चार छः आठ नौ, तीन फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में छः फंदे हैं, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा सीधा, एस स्टिच उल्टा।
अब देखिए पांचवी रो है सीधी साइड, एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, दो फंदे उल्टे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, सेंटर के पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे सीधे बुने, दो फंदे उल्टे, दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, पांच फंदे सीधे, दो चार पाँच, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में छः फंदे हैं, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, एक फंदा उल्टा, स्टिच सीधा। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो है रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, दो फंदे सीधे, एक दो, ग्यारह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे उल्टे बनाए, दो चार, दो फंदे सीधे, ग्यारह फंदे उल्टे, दो चार छः आठ दस ग्यारह, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में छः फंदे हैं, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, एक फंदा सीधा, स्टिच उल्टा। सातवीं रो है और सीधी साइड है, स्टिच स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, सात फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा।
ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे सीधे बुने, दो चार, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, सात फंदे सीधे, दो चार छः सात, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, एक फंदा उल्टा, एस्टिच सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो है रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, एक फंदा सीधा, तेरह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे उल्टे बनाए, दो चार, एक फंदा सीधा, तेरह फंदे उल्टे, दो चार छः आठ दस बारह तेरह, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे और लास्ट में छः फंदे हैं, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, एक फंदा सीधा, स्टिच उल्टा। तो देखिए आठवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू एट रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। तो देखिए बहुत ही प्रिटी सा पैटर्न है, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक करना, share करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं फिर से एक नए पैटर्न्स के साथ। Till then bye bye friend.